नमस्कार किसान साथियों, हमारे बहुत सारे किसान भाई जो अपने खेत में बाड़ लगाना चाहते हैं वो असमंजस में रहते हैं, कंफ्यूज रहते हैं कि उनको कांटा तार लगाना चाहिए, जाली लगानी चाहिए, जाली में कितनी हाइट होनी चाहिए, चार फीट, पाँच फीट, छः फीट, अकेली जाली में जो बॉक्स साइज़ है वो क्या रखना चाहिए, सपोर्ट वायर कितने लगवाने चाहिए, एल शेप लगाना चाहिए, एल शेप में जाली लगानी चाहिए, कांटा तार का कॉम्बिनेशन होना चाहिए, वाई शेप होनी चाहिए, वाई शेप में कंसर्टिना कोयल होनी चाहिए। तो ये अलग अलग के डिज़ाइन होते हैं और किसान भाई हमारे कंफ्यूज होके रह जाते हैं कि उनके लिए सही मॉडल कौन सा है। बहुत ही महंगा होता है, काफ़ी खर्चा होता है, इसलिए किसान भाई बार बार खर्च नहीं कर सकता है। तो आज के वीडियो में हम आपको इन्हीं विषयों पर कंप्लीट जानकारी देने वाले हैं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन। अब बात करते हैं बाड़ लगाने के पहले मॉडल की। तो सबसे पहला मॉडल हम बात करने वाले हैं वो है कांटा तार का, जिसमें किसान भाई पाँच फीट छः फीट दोनों अपना सेलेक्ट कर सकते हैं। जहां पर केवल पशुओं का नुकसान है, जैसे गाय है, भैंस है, वहां पे पाँच फीट की हाइट रखी जा सकती है और ढाई फीट एंगल जो है ज़मीन में गाड़ा जा सकता है। जहां पे नील गाय का नुकसान है वहां पे जो है हाइट आपको मिनिमम छः फीट रखनी पड़ेगी, क्योंकि जब दौड़ते हुए जो नील गाय पाँच साढ़े पाँच फीट का जंप आसानी से मार लेता है। दूसरा जो है, अगर नील गाय का नुकसान है तो आप क्रॉसिंग में कांटा तार ज़रूर लगाएं, उससे पूरा वजन जो है सभी तारों पर चला जाता है। अगर कोई जानवर घुसने की कोशिश करता है, नील गाय वगैरह, तो पूरा वजन सभी तारों पर जाता है, तो वो टूटते नहीं और जानवर घुस नहीं पाता है। तो ये आपको ध्यान रखना है। दूसरा, कांटा तार लगवाने का फ़ायदा ये भी होता है कि कांटा तार लगाने में जो खर्च है वो कम आता है जाली की तुलना में, क्योंकि जो fencing का पूरा मटेरियल होता है वो तोल के भाव, वजन के हिसाब से उसमें आपका खर्च बनता है। तो जाली की तुलना में कांटा तार हल्का होता है और जाली जबकि तीन एम एम की होती है, ये दो एम एम में बनता है। तो इसलिए वज़न कम होने की वजह से भी जो आपका इंस्टॉलेशन का और पूरा जो खर्च आएगा वो जाली लगाने की तुलना में आपका लगभग तीस से पैंतीस प्रतिशत तक जो है प्रति रनिंग फिट आपका खर्च कम रहेगा। अब अगर अगले मॉडल की बात करें जो है जाली का मॉडल, ये उन किसान भाइयों को लगवाना चाहिए जहां पे बड़े जानवरों के साथ-साथ छोटे जानवरों का भी नुकसान होता है, जैसे सुअर हैं, खरगोश हैं या दूसरे जंगली जानवर हैं। अगर उनका नुकसान है तो आप अपने खेत में जाली इंस्टॉल करवा सकते हैं। तो जाली अगर बड़े जानवर हैं और छोटे जानवर भी हैं तो छः फीट में आप जो है चार फीट जाली और ऊपर चार कांटा तार लगा सकते हैं, या पाँच फीट जाली और दो कांटा तार का आपका टोटल छः फीट हाइट का मॉडल बना सकते हैं। इसमें अगर आप एंगल लगाते हैं तो छः फीट सवा छः फीट एंगल ज़मीन से बाहर रहेगा और पौने तीन ढाई फीट के लगभग आपको ज़मीन में कम से कम इसको गाड़ना पड़ेगा ताकि पूरी स्ट्रेंथ आपकी बनी रहे। इसमें भी और मॉडल आते हैं जिसमें एल शेप होता है। तो एल शेप वहाँ पे लगाने की ज़रूरत होती है जहाँ पे पशुओं के साथ साथ में इंसान के, आदमियों के अंदर आने का डर रहता है, तो वहाँ पे आप एल शेप में बेंड करके कांटा तार एडिशनल जाले के साथ में लगवा सकते हैं। अब बात करते हैं वाई शेप मॉडल की। तो ये ज़्यादातर मॉडल है वहाँ पे लगाया जाता है जहाँ पे बंदर वगैरह का नुकसान भी होता है आवारा पशुओं के साथ साथ में। दूसरा, बहुत सारे इंडस्ट्रीज़ वगैरह हैं वो भी वाई शेप जो इंस्टॉलेशन है वो करवाते हैं ताकि एक्स्ट्रा सेफ्टी उनको मिल पाए। स्कूल, कॉलेजेस, स्टेडियम वगैरह के जो ग्राउंड होते हैं उनकी fencing भी जो है कंसर्टिना, कोयल और वाई शेप का जो कॉम्बिनेशन बनता है उसके साथ में करवाई जाती है। तो ये सभी जो मॉडल हैं fencing के वो हमने अपने किसान भाइयों को बताए हैं। साथ के साथ ये भी बताया है कि किस तरह का मॉडल उनके लिए सही रहता है। तो साथियों, ये हमने जो जितने भी fencing के मॉडल ज़्यादातर इस्तेमाल किए जाते हैं खेतीबाड़ी में वो हमने आपको कंप्लीट जानकारी दी। तो आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से जो fencing मॉडल है वो सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपकी ज़रूरत केवल कांटा तार से पूरी हो रही है तो आप जाली और वाई शेप इन सभी उसमें मत पड़ी, क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा खर्च हो जाता है। लेकिन अगर आपके छोटे जानवर वगैरह का नुकसान है और नीलगाय वगैरह का नुकसान भी है तो उस केस में जो आप है वो जाली के और कांटा तार के मॉडल सेलेक्ट कर सकते हैं। ज़्यादातर अगर आप लंबी लाइफ चाहते हैं तो कोशिश करें कि जो भी मटेरियल आपका जीआई कोटेड हो, अच्छी क्वालिटी का मटेरियल आप लें। तो ये थी पूरी जानकारी जिनको अपना के आप अपना खर्च भी कम कर सकते हैं और अपनी ज़रूरत के हिसाब से मॉडल भी सिलेक्ट कर सकते हैं। अब बात करते हैं वो कौन-कौन से टिप्स हैं जिन्हें अपना के आप अपने स्ट्रक्चर की लाइफ बढ़ा सकते हैं, अपनी बाड़ जो लगाई है उसकी लाइफ बढ़ा सकते हैं और खर्च को कम कर सकते हैं। तो सबसे पहले टिप्स की बात करेंगे कि लाइफ कैसे बढ़ाई जा सकती है। तो जो आप पोल लगाएंगे, ध्यान रहे कि वो जीआई एंगल हो। जीआई एंगल होने से एक तो रस्ट नहीं लगता है, लाइफ बहुत ज़्यादा रहती है और जो है उसमें आपकी मजबूती भी ज़्यादा रहती है अगर सीमेंट के खंभे वगैरह से तुलना करें तो। एंगल की चौड़ाई कम से कम ढाई इंच रखो, मोटाई कम से कम पाँच एम एम हो। तीन इंच की चौड़ाई की भी ज़रूरत नहीं होती, साढ़े तीन की भी नहीं होती और दो की भी नहीं लेनी है। कोशिश करो कि जो आपका पोल है वो पूरा का पूरा जॉइंटलेस हो, उसमें कहीं पे भी जॉइंट ना लगा हो। जॉइंट लगाते टाइम वेल्ड का यूज़ होता है और वेल्ड जहाँ पे होता है वहाँ पे रस्ट लग के आपका जो पोल है वो टूट जाता है। एक और चीज़ है, अगर आप इंस्टॉल जो है अपनी जाली करवा रहे हैं तो ध्यान रहे कि जाली की जो लॉकिंग है वो पत्ती के साथ करवाएं। पत्ती से आपकी कॉस्ट थोड़ी सी बढ़ती है परंतु लाइफ ज़्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि पूरी जाली के ऊपर बराबर जो जोर है, वजन है, वो डिस्ट्रीब्यूट होता है। अगर आप तार से बंधवाते हैं तो उसमें केवल जो है जहाँ जहाँ पे तार बंधा होता है वहीं वहीं पे ही जो है जोर का डिस्ट्रीब्यूशन होता है जाली के ऊपर। इसलिए जाली की लॉकिंग एंगल के साथ में अगर करवा रहे हैं तो पत्ती से ज़रूर कराएं, नट बोल्ट के साथ में जो जीआई कोटेड हो।
एक और चीज़ का ध्यान रखना है, अगर आप कांटा तार लगा रहे हैं तो कांटा तार में ध्यान रहे कि आपकी लॉकिंग तार से ना बंध के क्लैंप और पत्ती के साथ में बंधी हो, ताकि कहीं से अगर कांटा तार टूटता है तो पूरे का पूरा एक एकड़ दो एकड़ की जो लंबाई होती है वो पूरा का पूरा कांटा तार ढीला ना पड़े। तो ये थे कांटा तार में आप क्या ध्यान रख सकते हैं। एक और चीज़ है, जितनी भी आइटम आते हैं बहुत सारी कंपनियां जीआई कोटेड बोल के देती हैं, तो ध्यान रहे आपका जो जीएसएम है, मतलब जीआई कोटिंग की थिकनेस, मोटाई कितनी है लोहे के परत के ऊपर, वो कम से कम 100 जीएसएम होनी चाहिए, तभी आपकी लाइफ जो है लगभग डेढ़ से दो गुना बढ़ पाएगी। अब बात करते हैं लागत कम करने के तरीके। तो अगर आप जो है फेंस 6 फीट की रखना चाहते हैं तो उसमें आप पूरी की पूरी जाली ना लगा के 4 फीट की जाली और 3 या 4 कांटा तार लगा सकते हैं, और 5 फीट की जाली और 2 तार लगा के आप जो एक्स्ट्रा जाली है उसकी वजन कम करके आपके लागत कम कर सकते हैं। नंबर 2, आप जो एंगल से एंगल की दूरी है वो भी बढ़ा सकते हैं। बहुत सारे किसान भाई क्या है कि 6 फीट की जाली में 10 फीट का जो एंगल रख लेते हैं, वो 12 से 15 फीट तक किया जा सकता है। और अगर कांटा तार लगवा रहे हैं तो 15 से लेके 18 फीट की दूरी पे आप लगा सकते हैं। वो उस पे भी डिपेंड करता है कि आप कितनी लेयर कांटा तार की लगा रहे हैं। तो ये छोटी-छोटी चीज़ें अपना के आप अपनी कॉस्ट को बहुत काफ़ी हद तक जो है कम कर सकते हैं। कांटा तार और जाली में लगभग लगभग प्रति एकड़ 50 से साठ हज़ार रुपये का डिफरेंस आता है, जो आप कम कर सकते हैं अच्छा मॉडल सेलेक्ट करके। बहुत सारे किसान भाई ज़रूरत ना होते हुए भी वाई शेप सेलेक्ट कर लेते हैं, जिसकी वजह से उनका एंगल का वजन भी बढ़ता है, एक्स्ट्रा कांटा तार, कोयल वगैरह काफ़ी बढ़ जाती है और काफ़ी खर्च बढ़ता है। ये ज़्यादातर इंडस्ट्रियल यूज़ में या कॉलेज स्कूल की fencing में इस्तेमाल की जाती हैं। तो ये थी पूरी जानकारी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक शेयर कीजिए ताकि सभी किसानों तक सही जानकारी पहुंच पाए। एक और वीडियो हम जल्द लेके आएंगे जिसमें हम कंप्लीट कंपैरिजन करेंगे, कौन सी जाली और कौन से तार में कितना फ़र्क है, कौन सा एंगल मोटा पतला कैसे रहता है। ये पूरी जानकारी हम नेक्स्ट वीडियो में देने वाले हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय जवान, जय किसान।